हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है Minecraft की एक और न्यू वीडियो में। सो गाइस, आज हम ट्राई करने वाले हैं Minecraft के वायरल tiktok hack. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर एक, इस हैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपको ग्राउंड पर थ्री बाय थ्री का एक ब्लॉक को डिग कर लेना है। देन इसके अंदर भी आपको एक लेयर को और डिग कर देना है, जिससे कि हमारा एक थ्री बाय थ्री का प्लेटफॉर्म बनकर तैयार है। इसके बाद आपको गोल्ड ब्लॉक लेना है और इसकी एक लेयर को गोल्ड ब्लॉक से फिल कर देना है। गोल्ड ब्लॉक के सेंटर में आपको एक बीकन को रख देना है, जिससे कि हमारा बीकन एक्टिवेट हो जाएगा। देन आपको ग्रास ब्लॉक लेना है और इसे पूरा कवर कर देना है। नेक्स्ट आपको रिस्पॉन एंकर लेना है और बीकन के चारों तरफ लगाकर एक प्लेटफॉर्म बना देना है और मेजेंटा स्टैंड ग्लास को लेकर इसे बीकन के ऊपर लगा देना है और लास्ट में आपको सभी रिस्पॉन एंकर के अंदर एक एक ग्लो स्टोन को लगा देना है। सो गाइस, हमारा एक न्यू बीकन बनकर तैयार हो चुका है, जो कि देखने में काफी अमेजिंग भी लग रहा है। नंबर टू, इसके लिए सबसे पहले आपको एक आयरन ब्लॉक को रखना है और इसके ऊपर आपको एक आयरन ट्रैप डोर लगा देना है। देन आपको आयरन ब्लॉक के ऊपर एक लीवर लगाना है और इसे ऑन कर देना है। देन आपको आयरन डोर लेना है और एक ब्लॉक को छोड़कर आपको इस आयरन डोर को लगा देना है और इसके ऊपर की तरफ आपको दो आयरन ट्रैप डोर को कुछ इस तरह से लगा देना है और फर्स्ट वाले आयरन ट्रैप डोर को हटा देना है। आगे आपको आयरन डोर के सेंटर में दो ब्लॉक को डिग करना है और पहले आपको एक गोल्ड ब्लॉक रखना है और इसके ऊपर एक नोटबुक को रख देना है। इसके राइट साइड में आपको एक और आयरन ब्लॉक को लगा देना है और इसके ऊपर आपको ग्लो आइटम फ्रेम को लगा देना है और इस फ्रेम के ऊपर आपको एक red red stand glass pane को लगा देना है। एक आइटम फ्रेम को आपको ट्रैप डोर के नीचे की तरफ कुछ इस तरह से लगा देना है और इसके अंदर भी रेड स्टैंड पेन गिलास को लगा देना है और नोटबुक के आगे की तरफ आपको एक वेटेड प्रेशर प्लेट को लगा देना है। सो गाइस, हमारा बॉडी स्कैनर बनकर तैयार हो चुका है। जैसे ही आप इसके अंदर से जाओगे ना, यहाँ पर एक टून बजेगी। नंबर थ्री, इसके लिए सबसे पहले आपको चार ब्लॉक को कुछ इस तरह से डिग करना है और इसके लेफ्ट साइड और राइट साइड में भी एक एक ब्लॉक को डिग कर लेना है। सो गाइस, हमारा एक टी शेप का प्लेटफॉर्म बनकर तैयार हो चुका है। इसके सेंटर में आपको एक चेस्ट को रख देना है और इस चेस्ट के आगे आपको एक होपर को लगाना है जो कि चेस्ट से कनेक्टेड हो। इसके लेफ्ट साइड में स्टोन स्टेयर लगाकर वाटर को डाल देना है और राइट साइड में आपको लावा को डाल देना है। सो गाइस, हमारा easy cobble stone generator farm बनकर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, मैं पहले सर्वाइवल मोड में आ जाता हूँ, उसके बाद हम यहाँ पर कोबल स्टोन को माइन करेंगे। सो गाइस, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर कोबल स्टोन को माइन करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पर मैंने बहुत सारा कोबल स्टोन को माइन कर लिया है और जो भी कोबल स्टोन को मैं माइन कर रहा हूँ वो हमारे होपर से होते हुए हमारे चेस्ट के अंदर जा रही है। मैं आपको चेस्ट के अंदर दिखा देता हूँ कि हमारा कोबल स्टोन यहाँ पर स्टोर हो रहा है या नहीं। तो गाइस, आप देख सकते हैं कि हमारे चेस्ट के अंदर कोबल स्टोन स्टोर होना स्टार्ट हो चुका है। इस जनरेटर से आप बहुत सारे कोबल स्टोन को निकाल सकते हो। अगर आपको ये जनरेटर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। नंबर फोर, इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको एंड पोर्टल लेना है और ग्राउंड पर आपको तीन पोर्टल को जिस तरह से लगा देना है। इसी तरह से आपको चारों साइड से तीन तीन पोर्टल को लगाते हुए एक प्लेटफॉर्म बना लेना है। देन इसके सेंटर में आपको सल्क ब्लॉक को फिल कर देना है। सल्क ब्लॉक फिल कर देने के बाद आपको सिंपल रेल लेनी है और इसके चारों साइड आपको रेल को लगा देना है। इसके बाद आपको आई ऑफ एंडर लेना है और इसे पोर्टल के चारों तरफ लगाकर पोर्टल को एक्टिवेट कर देना है। पोर्टल एक्टिवेट हो जाने के बाद आपको रेल के नीचे के सब पूरे प्लेटफॉर्म को हटा देना है। जैसे ही आप पूरे प्लेटफॉर्म को हटा दोगे, आप देखोगे कि हमारी जो रेल है ना वो ग्लिच हो चुकी है और ये एयर के अंदर ही लगी हुई है। अब मैं इस रेल के ऊपर एक माइन कार्ट को रख देता हूँ और यहाँ पर मैं एक क्रीपर को स्पॉन कर देता हूँ। अब मैं इस क्रीपर को धक्का देकर इसे माइंड कार्ट के अंदर बिठा देता हूँ। सो गाइस हमारा क्रीपर इसके अंदर बैठ चुका है और माइंड कार्ट को मैंने पुश भी कर दिया है। सो गाइस इस हैक को बनाकर आप अपने फ्रेंड को ट्रोल भी कर सकते हो। भाई क्रीपर कितना तेजी से घूम रहा है।
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
सो आई होप गाइस आप सभी को आज के सभी tiktok hack जरूर पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then take care and bye bye.